तिया जोब कर रहा है डेली कर गार से टीफिन का डब से टीफिन का दब्बा उठाया वहाँ पर गए टीफिन कंप है कर पर आ गए और बिदिदधनस भी ऐसा आए यहा आज कर दिया कल प्रॉफिट आना फो जाएगा कि मार्केट में तो इतना सारह स्टाथ अपर और 10 परसन भी प्रोंटक्ट जितना या लेटेस्ट डिजाइन यह नया कलेक्शन उतना अच्छा बीथा दोस्तों इस बीदिनिस के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को लाइक कर दो निचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन आने वाला हूँ, जिसको start करना तो एकदम आसान है, और business भी ऐसा है, आज start कर दिया, कल से profit आना start हो जाएगा, तो ऐसे में आपको लगता होगा, कि यार तो ऐसा business है, तो हर कोई क्यों नहीं कर रहा है, तो दोस्तों, इस business के अंदर अगर किसी को भी success होना है, तो इसके अंद तो भी tension लेने की जरूरत नहीं, अगर आपके पास लाखो रुपय नहीं investment करने के लिए, तो भी tension लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि आज हमारे साथ है, आदेश भाई, जो कि आपको business भी सिखाएंगे, और profit कैसे कमाना है, वो भी सिखाएंगे, तो hello, आदेश भाई, आपका और आज का वीडियो हमने डिसाइड कि एक educational वीडियो और information वाला वीडियो हम बनाएं, क्यों हम हरी वीडियो में दिखाते हैं, बट आज का हमारी कोशिश है कि आपको जाते ज़ता आइडिया, knowledge और motivation मिले, आपको एक अलग से जोश मिले किया, मुझे भी business करना चाहिए, त मुझे करना है, तो उसका reason के कैसे करना है, जी, सबसे पहला यही सवाल है कि यार उसकी life तो अच्छी तरह से चली रही है, तो विजनेस क्यों करने के लिए आप बोल रहे हो, बिजनेस का दूसरा मतलब है कि अपने आपको comfort zone से बाहर निकलना, सही बात है, मतलब देखिए, कि आज आप सुबह उठ रहे हो, नौ से साथ की जॉब जा रहे हो, आप 20,000, 25,000, 30,000 या 50,000 maximum आप कमा रहे हो जॉब में, आपको क्या लगता है, आपके लिए पूरे पढ़ रहे है, 50,000 या 25,000 मेरे ख्याल से तो नहीं पढ़ रहे है, क्योंकि दोस्तों आज जो भी कुछ किया था, कुछ अलग किया था, उन्हें भी पहले गाली सुननी पड़ी होगी, उन्होंने भी बहुत करश्ट देखा होगा, तो इन शॉट, बिजनस का मतलब है, हाड़ वर्क, बिजनस का मतलब है, अपने कमफर्ट जोन से बाहर निकलना, जो लोग कहते है, यार 9 से तो बिजनस हमेशा कभी भी करना चाहिए, और बिजनस शुरू करने का कोई टाइम, सरी टाइम नहीं है, बिजनस जब आपके मन में है तब आप कर सकते हैं, कोई एज नहीं है, 17-18 साल वाला बच्चा से कर सकता है, 50-60-80 साल का बुज़ूर्ग, अगर उसमें एनरजी है, को वह भी कर सकता है, क्या बात है, तो दोस्तों यहां पर आपको यह क्लियर हो गया होगा कि बिजनस कैसे करना है, और क्यों करना चाहिए, यह सबसे बड़ी बात है, तो जो लोग बिजनस करने के लिए आ रहे हैं, उनको आप क्या कहना चाहोगे, अगर एक लाइन में में करो, तो हो सकता है, आप एक ही साल में जो आपको डेवलोप्मेंट जो प्रोग्रेस मिलेगा, वो पाथ साल के जॉब में भी नहीं मिलेगा, बहुत बड़ा एक रीजन है, बिजनस करने का, उसके बाद सेकेंड कुशन है, कौन सा बिजनस करना चाहिए, कि ऐसा कौन सा तो वह भी बहुत बड़ा एक रीजन है कि आपको बिजनस भी पहले, उसको चॉइस करना चाहिए, कौन सा बिजनस मुझे करना चाहिए, तो यहाँ पर यही मेरा next question होने वाला था, कि मार्केट में तो इतना सारे business है, काफी सारे startup है, तो ऐसे में आप कपड़ों के business को लेक साइल के कपड़ों की need होती है, साडी, सूट, जेंट, लेडिज वेरो, किट वेरो, वो हर तहवार पर एक इंडिया में पर्चेस किया जाता है, तो साडी को जो डुमांड है, सबसे जादा जो शॉपिं करता आपको भी बता, लेडिज करती है, तो लेडिज वेर कलेक्शन अच्छे डिमांड में चलता है, सूरत में हर साल एक नया मार्केट ओपन होता है, एक मार्केट में कम से कम 2-3,000 शॉप है, और मैंने कभी कोई शॉप ने देखी कि यार कोई शॉप बंद होगी है किसी कारण से, या पर हर साल ओपन हो रहा है, और हर साल टेक्च्चाल बीचो या 6 मिने बाद बीचो कपडा बिकता ही है, लॉस में नहीं बिकता है, अगर आपने 100 रुपे का खरीदा है, तो लास्ट से लास्ट 100 रुपे में बिकी जाता है, बतला आपने जो इन्वेस्मेंट किया, वो तो रिटन आई जाता है, तो बहुत बड़ा रीजन है कि कपडा जो लाइन है,टक्साइल बतला सबसे बेस सबसे लाइना, तो इसलिए आपको इस बिजिनस के अंदर आना चाहि さr कोई बिजनस के अंदर आता है तो उसके मीडब में जलिभार कि क्ना में इंवेस्समेंट हो उसके मारी süट यह करती और जेटिई इन्वेस्मेंट करेंगे उतनी ज्यादा आपको व्राइटी मिलेगी उतना ही आपको बेनेफिट मिलेगा और हमने एक जो रखा है कोटेशन जो कि आप 20-25 जार से कर सकते हैं तो इन內 जो है जो है होज बीष पचीन हर कोटेशन इसलिए रखा किसे हमसे पहना वी आपको रखा करों और जो ऑलैखने एक लाग раскalo pigment का आपको पूरा उसमां गाइड करेंगे कि वह इंवेस्मेंट को आपके एरिया ये सिटी के सबसे क्यों सा इंवेस्मेंट कौन से प्रोड़क्ट में ज्यादा इन्वेस्ट करना है अब भी बात आ जाती है प्रॉफिट के बारे में कि कोई भी पचास अजार भी लगा देता है के मिनमम कितना अभी बारते सकता है कपड़ा में अच्छत होना जीह है कि आपका जो कि तो रिटेल लाइन में ऐसा होता है कि जितनी अच्छी आप मार्केटिंग कर सकते हो उतना अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं एक एवरेज प्रॉफिट के बाद करो तो 40-50% मार्जिन आपको इसमें मिल जाता है क्या बात है तो भी वह भी बहुत ही ज्यादा है दो टाइप क करता आपको कौन सा बिजनस करना ओके तो यहां पर बिजनस के बारे में आपने बहुत ही अच्छी इंफर्मेसंदी काफी सारे लोग मोटिवेट होंगे कि आपके साथ जुड़कर बिजनस करना तो अभी सबूरी फैशन क्या फर्म है कितने साल से चल रहे हैं क्या-क्या व हुमारे मेयन प्रडूक्स है ब डिन फारे राक पानली मिट कअलेग्शन दाले को को मिलने वाला है जब अगर आपको कोór मैन्नृफिक्षर मिल जाता है जिसके पास इतना कलेक्शन होता है तो आप सोचते कि यह हमें पहले क्यों नहीं मिलें यहां पर आपको माल के साथ साथ जो बिजनस करना है कैसे सेलिंग करने कस्टेमर कुछ सवाल पुझेगा कैसे समझाना है उसका भी गाइडेंस आपको मिलने वाला है आपके बस क्या क्वेशन आने वाले और आपको क्या जवाब देना है तो दोस्तों यहां पर केवल कपड़ा नहीं बेचा जाता सबसे में इंपोर्टन बात है बिजनस कैसे करना है यह सिखाया जाता है और आज के टाइम पर आदेश भाई देखने जाए तो पैसे सब के पास है ब आदेश भाई की टीम से बात कर सकते हो और अपना बिजनस स्टार्ट कर सकते हो तो आदेश भाई यहां पर बहुत ही अच्छा अपने बिजनस का नोलेग दिया लास्ट एक लाइन में कैसे हम वीडियो कंप्रेट कर उसके बार में बताईगे मैं सारे वीवस को यह कहना चा है मेंने साल भर भी लग सकता है बट जब बिजनस सेट हो जाएगा तो फिर पीछे मुड़के नहीं देखना पड़ेगा आपका यह फैमिली बिजनस हो जाएगा आपके बच्चे उनके बच्चे बिजनस कर पाएंगे और एक अच्छे से सेट अप हो जाएगा तो मैं लास पाएंगे बिजनस सेट रिलेत इंफरमेशन देने के लिए